नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू DICS। आज हम लोग चर्चा करेंगे Precipitation के ऊपर। क्यों Precipitation? क्योंकि अभी रेनी सीजन आने वाला है इंडिया में, और रेनी सीजन की बात करें तो रेन भी क्या है, वन टाइप ऑफ आपका Precipitation है। पर Precipitation की बात करें तो Precipitation ऐसा फॉर्म है वाटर का जो कि सॉलिड में हो, लिक्विड में हो या गैसियस फॉर्म में हो, अगर आसमान से वो चीज़ नीचे आ रही है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, Precipitation। कौन से कौन से प्रकार की होती है? Rainfall. अगर पानी की बूंदों का साइज 0.5 mm से ज़्यादा है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, Rainfall. अगर रेन ड्रॉप हो रही है लेकिन ज़मीन पे नहीं गिर रही है, rain drops evaporate before reaching the earth, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, विरगा। विरगा क्या होता है, कैसे होता है, तो आप ये देखिए। अगर आप ये इमेज को ध्यान से देखें तो ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि बारिश जो है हो रही है लेकिन ज़मीन तक पहुँच नहीं रही है, यहाँ तक नीचे नहीं पहुँच रही, इसे बोलेंगे हम लोग क्या, विरगा। ठीक है, तो यह भी एक वन काइंड ऑफ क्या है, Precipitation है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दूसरी, ड्रिजल। ड्रिजल भी क्या है, वन टाइप ऑफ क्या है, Precipitation। बट ये कैसी Precipitation है, तो ये 0.5 mm से इसका क्या होता है, ड्रॉप की साइज कम होती है। आपका जो वाटर ड्रॉपलेट होता है वो 0.5 mm से कम होता है, और यहाँ पे Rainfall कह सकते हैं बहुत ही लाइट होती है। जैसे किसी ने जो है कह सकते हैं कि, अ, स्प्रिंकलर से नहीं, बार बार के शॉप पे जाते हो ऐसे स्प्रिंकल मारता है बालों पे, वैसा आप ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पे वातावरण बहुत ही अच्छा होता है, बाहर निकलने जैसा लगता है कि हाँ भाई बाहर थोड़ा घूमते हैं, बट उतना ज़्यादा बारिश नहीं गिरती कि आपको पूरा गीला कर दिया जाए। ठीक है, ये है आपका ड्रिजल। आगे बात करते हैं, फिर आता है आपका मिस्ट। मिस्ट क्या होता है? मिस्ट जो है आपका वन काइंड ऑफ ड्रिजल ही है, बट यहाँ पे जो है आपका स्पेसिफिक जो इवापोरेशन होता है वो आपका रीचिंग द ग्राउंड जो है पहुँच जाता है पहले। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखें, evaporation drizzle occurs before reaching the ground leading to foggy weather. यानी कि यहाँ पे ड्रिजल में आपको कैसा वेदर दिख रहा है, फॉगी वेदर नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे आपका मिस्ट जो है, जमीन इतनी गर्म होती है या फिर कह सकते हैं वातावरण इतना गर्म होता है कि आपका ड्रिजल जो है वो एटमॉस्फेयर में रहते ही क्या हो जाता है, इवापोरेट हो जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि बहुत ज़्यादा फॉगी वेदर हो जाता है। और वह वेदर कैसा दिखता है, तो आपका वेदर थोड़ा सा मिस्टी टाइप दिखता है। यानी काइंड ऑफ कह सकते हैं कि ये जो आपको पेड़ यहाँ पे दिख रहे हैं ड्रिजल के टाइम पे, ये पेड़ आपको नहीं दिखेंगे, थोड़ा फॉगी वेदर दिखेगा। ठीक है, इसे बोलेंगे हम लोग क्या, मिस्ट। आगे बात करते हैं स्नोफॉल। स्नोफॉल भी क्या है, वन टाइप ऑफ आपका Precipitation है। इसमें जो आपके स्नोफ्लेक्स होते हैं ठीक है, fine flakes of snowfall when the temperature is less than 0 degree Celsius. यानी एटमॉस्फेयर में अगर आपकी बात करें टेम्परेचर की तो वो टेम्परेचर कितना होता है, 0 डिग्री से कम, और वो क्या जनरेट करता है, एक स्नोफॉल का एक स्नोफ्लेक्स। एक स्नोफ्लेक्स जो होता है इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो ये आपका इस प्रकार से दिखेगा, और यही स्नोफ्लेक्स क्या करते हैं, आपस में जुड़ के क्या बनाते हैं, स्नोफॉल बनाते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका स्नोफॉल, वो भी वन काइंड ऑफ क्या है आपका Precipitation है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं स्लीट की। स्लीट क्या होता है, तो स्लीट को अगर आप ध्यान से देखें तो sleet one kind of precipitation ही है, बट स्लीट कुछ इस प्रकार से दिखेगी। देखिए ये स्लीट है, आप अगर देख सकते हैं ये ट-, इस जगह पे, तो ये आपका स्लीट है। अब ये स्लीट में साफ-साफ क्या लिखा है नीचे कि ये लिक्विड Precipitation ही है, यानी ये आम तौर पे जैसे बारिश होती है वैसे ही हो रहा था, लेकिन ये जमीन पे आने से पहले ही क्या है, हवा में फ्रीज हो गई। Liquid precipitation that freeze before reaching the ground, यहाँ नीचे ग्राउंड नहीं लिखा होगा, but before reaching the ground, अगर आप ध्यान से देखें तो ये रहा। ठीक है, ग्राउंड पे पहुँचने से पहले ही एटमॉस्फेयर इतना ठंडा था कि इसको जो है आसमान में ही इसको क्या कर दिया गया, फ्रीज कर दिया गया। तो इस प्रकार से अगर आपको जमीन पे कुछ गिरे हुए आइसी पार्टिकल दिखे तो इसे बोलेंगे स्लीट। आगे बढ़ते हैं, एक वन काइंड ऑफ दूसरी भी आपकी Precipitation होती है जिसे कहते हैं हेल। हेल स्टॉर्म आपने सुना होगा, ओलो, ओलो, ओला गिरना, ठीक है, ओले बरसते हैं ना, वो क्या होता है, ये, ये भी Precipitation का फॉर्म है, लेकिन ये क्या होता है, one kind of hard rounded pellets होते हैं जिसकी साइज जो है बहुत ज़्यादा भी होती है, कभी कम भी होती है। 5 से लेके 50 एम एम तक की इनकी साइज होती है। कोई छोटा सा पत्थर होगा तो कोई इतना बड़ा भी गिरेगा, ठीक है। और ये जो है स्पेसिफिक अगर बात करें तो किस प्रकार से दिखता है, ये आप देखोगे हेल। ये हेल स्टॉर्म जो है स्पेसिफिक अगर बात करें तो थंडर स्टॉर्म के टाइम पे होता है, जब बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएँ चलती है, अचानक से बारिश होती है, पूरा वातावरण क्या होता है कि दोपहर में भी ऐसा लगेगा कि रात हो गई है, काला काला मौसम हो गया है। तो ये जो है आपका फ्रोजन रेन ड्रॉप्स होती हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती है, ठीक है। आगे बात करते हैं दूसरी, तो एक प्रकार का ये भी दूसरा Precipitation दिखेगा ग्रोपेल। ग्रोपेल क्या होता है, ये स्नोफ्लेक्स ही होते हैं, लेकिन ये सुपर कूल्ड होते हैं, ठीक है। Snowflakes that collect super cooled water droplets on its surface. ये स्नो फॉर्म में ही गिर रहे थे, लेकिन इनको आसपास एटमॉस्फेयर में बहुत सारे वाटर ड्रॉपलेट्स मिल गए जो कि सुपर कूल्ड थे, और उन्हीं के साथ क्या गए, ये चिपक के नीचे गिरते हैं, तो ये क्या हो जाता है आपका ग्रोपेल हो जाता है, ठीक है। ये है आपका ग्रोपेल। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दूसरे किसी प्रकार की। तो ये आप देखिए वन टाइप ऑफ ये भी एनिमेशन है कि फॉर्म ऑफ Precipitation में देखेंगे तो रेन आपको दिख रहा है 0.5 एम एम से ज़्यादा ड्रॉपलेट। स्नो में आप देख रहे होगे स्नो फ्लेक्स है, स्लीट में आप देख रहे हो कि बीच में ही इवापोरेशन हो जा, क्या बोलते हैं आपका बीच एटमॉस्फेयर में ही इतना ज़्यादा एटमॉस्फेयर ठंडा है कि इसको जो है ड्रॉपलेट्स को यहीं पे क्या कर दे रहा है, जमा, जमा दे रहा है, ठीक है। और ड्रॉपलेट्स आपस में चिपक के स्लीट बना रहे हैं। हेलस्टॉर्म में अगर आप देखोगे तो उसकी साइज क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है और थोड़ा बहुत राउंडेड होते हैं। और ग्रोपेल में यहाँ पे क्या होता है, सुपर कूल्ड एटमॉस-, एटमॉस्फेयर में ही सुपर कूल्ड वाटर ड्रॉपलेट होते हैं जो कि स्नोफ्लेक्स के साथ मिलके क्या बनाते हैं, आपका ग्रोपेल बनाते हैं, ठीक है। ये रहे आपके ग्रोपेल, ये रहा ग्रोपेल, ऐसा दिखता है। हेल आपका इस प्रकार से दिखेगा और स्लीट कुछ इस प्रकार से दिखेगा, ठीक है। आई होप आप लोग को समझ आया होगा कि Precipitation के कितने कितने प्रकार होते हैं। बने रहिए हमारे साथ और भी वीडियोस के लिए। Thank you so much.